स्वपन शास्त्र के अनुसार सपने में जूओं को देखना एक शुप सपना माना जाता है क्योंकि इस अपना उस इंसान के जीवन में चल रही परस्तिती और भविशे से जुड़े कहीं कीमती संकेत देता है इसलिए इस वीडियो के माध्यम से हम जुओं से जुड़े कोछ ऐसे कॉमन सपनों पर बात करेंगे जो एक इनसान देखता है और अगर आपको जुओं से जुड़ा कोई अलग सपना दिखाई देता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं जैसे अगर आप सपने में जुएं देखते हैं तो ये सपना इस और संकेत करता है कि आपके जीवन की एक नई शुरुवात होने वाली है क्यूंकि आपको उन कारें में भी सफलता मिलने वाली है जिसके लिए आप अभी तक बहुत सी मुश्किलों का सामना कर रहे थी साथ के साथ इस सपने का एक मतलब ये भी होता है कि आपको आर्थिक रूप से लाब होने वाला है बलकि ये कहीं कि आपको ये होने वाला धन लाब उस छेतर में होने वाला है जिसकी आशा भी आपने नहीं लगा रखी होगी और अगर आप सपने में जूओं को बालों से निकालते हुए देखती ही तो ये सपना इस और संकेत करता है कि आप अपने जीवन में आने वाली सभी परिशानियों और चिंताओं को इतनी आसानी से निकाल लेंगे कि सपलता के शिखर पर चड़ने के लिए आपको कोई भी नहीं रोक सकीगा इसका सबसे बड़ा कारण आपके द्वारा सभी परिशानियों को पूरी साहस के साथ फेस करना हो सकता है इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि आपको ये सपना बहुत अच्छी सला देने का काम कर रहा ह है कि अगर आपके सामने कोई परिशानी आती है तो डरे और घबराय बिना पूरे साहस सामना करें अवश्य ही आपको सपलता हाथ लगेगी और अगर आप सपने में जूओ को पकरते हुए देखते हैं तो ये सपना इस और संकेत करता है कि अगर आप किसी छोटी मोटी बेम सब्सक्राइब करने के आप तो ये सपना आपको भविश्य में मिलने वाली मानसिक शांती की और इशारा करता है जो कि आपके घर-परिवार के सदस्यों को भी सुख शांती का जीवन प्रदान करने में सहायक सिध हो इसके अलावा इस और और इस और इस आर नोगरी में किस सोच रहे हैं तो आप उसकी शुरुआत कर दीजिए क्योंकि आपको अपने स्कारे में भगवान जी के अश्रवात के साथ साथ सभी आने लोगों का भी साथ मिलने वाला है जो अलग-अलग तरह से आपकी करेंगे और आपको सफल बनाने में अपनी पूरी महनत लगा और अगर आप सपने में जू को मारते हुए देखते हैं तो यह सपना इस और संकेत करता है कि आपको उन सभी वाद विवादों से छुपकारा मिलने वाला है जिसमें आप बेवज़ा फसे हुए हैं और बिनावज़ा ही इन सब परिशानियों का सामना कर रही हैं लेकिन